Hello friends, welcome back to colour of threads. आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ इस ब्यूटीफुल सी three to four year baby girl frock की कटिंग और स्टिचिंग शेयर करूंगी। तो वीडियो शुरू करते हैं। और फ्रॉक बनाने के लिए ये मेरे पास नेट फैब्रिक है सीक्वेंस वर्क में, ये डेढ़ मीटर का फैब्रिक है। और लाइनिंग के लिए भी मैंने डेढ़ मीटर का ही फैब्रिक लिया है और ये साटन फैब्रिक है। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे लाइनिंग के ऊपर। तो टॉप पार्ट कट करने के लिए मैंने फिक्स फैब्रिक को कट कर लिया है, जिसे हमने इस तरह से टू फोल्ड कर लेना है। टॉप पार्ट की रेडी लेंथ होगी आठ इंच की। एक इंच मार्जिन के लिए ऐड करेंगे तो नौ इंच पर मार्किंग करनी है। इस तरह से यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लें। आप शोल्डर की मार्किंग करेंगे साढ़े चार इंच पर। अब आर्म होल की मार्किंग करेंगे। ढाई इंच के ऊपर इस तरह से स्ट्रैप आएगी, इसलिए आर्म होल की मार्किंग यहाँ पर तीन इंच पर करेंगे। तो यहाँ पर तीन इंच पर मार्किंग कर लेंगे और इसे स्ट्रेट लाइन के साथ जोड़ दें। अब यहाँ पे चेस्ट का वन फोर्थ पार्ट लेंगे तो यहाँ पर साढ़े छः इंच पर मार्किंग कर लेंगे। अब यहाँ से कमर का वन फोर्थ पार्ट लेंगे तो छः इंच पर मार्किंग की है। अब इन दोनों मार्किंग को इस तरह से मिला देंगे और इसी के साथ डेढ़ इंच पर एक मार्जिन लाइन ड्रॉ कर लें। अब आर्म होल को इस तरह से गुलाई देंगे। तो ये फ्रंट का पार्ट है। तो ये मार्किंग कंप्लीट हो गई है। अब इस मार्किंग के ऊपर इसे कट कर लेंगे। अब बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर टू फोल्डेड फैब्रिक लिया है। इसके ऊपर फ्रंट पार्ट को इस तरह से रख लें। फोल्डेड साइड से हाफ इंच का मार्जिन छोड़ेंगे जिप के लिए और इसमें कोई भी चेंजेस नहीं करेंगे और इसे एज it is cut कर लें। अब फ्रंट पार्ट को साइड में कर दें तो ये बैक पार्ट है। अब इसे बीच में से कट कर देंगे। तो फ्रंट और बैक पार्ट का हमने फैब्रिक के ऊपर कट कर लिया है। अब इसे नेट फैब्रिक के ऊपर भी कट करेंगे। नेट फैब्रिक के ऊपर दोनों पार्ट को इस तरह से ओपन करके रख लेंगे और लाइनिंग के साथ साथ इसे कट कर लेंगे। तो टॉप पार्ट की कटिंग होने के बाद अब इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो लाइनिंग को पलट के इस तरह से सीधा रखें और नेट को भी इसी तरह से सीधा रखेंगे और बिल्कुल ऐसे ही बैक पार्ट पर भी लाइनिंग को सीधा रखेंगे। अब इसे स्टिच करने के लिए फ्रंट पार्ट पर इस तरह से यहाँ से लेके दूसरे शोल्डर तक स्टिच करेंगे और बैक पार्ट पर यहाँ नीचे से शुरू करते हुए इस तरह से शोल्डर तक स्टिच कर लेंगे। दोनों पार्ट पर इसी तरह से सिंगल फुट का मार्जिन लेते हुए हमें स्टिच करना है और स्टिच लगने के बाद दोनों पल्लों को इस तरह से पलट के सीधा कर लेंगे।
और दोनों पल्लों को सीधा करने के बाद बैक पार्ट के ऊपर ज़िप अटैच करेंगे। ज़िप को ओपन कर लेंगे, इसके ऊपर एक पल्ले को इस तरह से रखेंगे और आधा इंच का गैप रखते हुए इसे स्टिच कर लेंगे। इसी तरह से बॉटम तक सिलाई कर लें। अब दूसरे पल्ले को भी इसके ऊपर रखेंगे और इसे भी स्टिच कर लें। तो इस तरह से ज़िप अटैच हो चुकी है। ज़िप लगने के बाद अब हम स्लीव और स्ट्रिप रेडी करेंगे। तो स्लीव रेडी करने के लिए यहाँ पर मैंने इस तरह से टू फैब्रिक लिए हैं और फैब्रिक की जो लंबाई है वो हमने लेनी है पंद्रह इंच की और चौड़ाई लेंगे नौ इंच की। और सेम लंबाई में यहाँ पर नेट फैब्रिक लिया है दो पीसेस में और इसकी चौड़ाई हमने ली है साढ़े छः इंच की। तो लाइनिंग को हमने तीन इंच ज़्यादा लेना है, इसे फोल्ड करके यहाँ पर हमने इलास्टिक अटैच करनी है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, एक हमने नेट फैब्रिक को लेना है और एक लाइनिंग फैब्रिक को लेंगे और लाइनिंग को उल्टा कर लेंगे। अब इसके ऊपर जो नेट वाली फैब्रिक है इसे भी उल्टा करके रखेंगे इस तरह से। अब इसे यहाँ से लेके यहाँ तक स्टिच कर लेंगे और इस साइड से ओपन छोड़ेंगे पलटने के लिए। तो दोनों पीसेस को मैंने इसी तरह से रेडी कर लिया है। अब इसे पलट के सीधा करेंगे और सीधा करने के बाद यहाँ पर जो एक्स्ट्रा मार्जिन हमने लिया था इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे। तो फोल्डिंग के लिए पहले हमें यहाँ पर सिंगल फोल्ड करना है और फिर इसे डबल फोल्ड कर दें इस तरह से। और फोल्डिंग करने के बाद फोल्डिंग के बिल्कुल किनारे पर स्टिच कर देंगे। तो स्टिच होने के बाद ये जो फोल्डिंग है हम इसे इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और इसे फोल्ड करने से पहले यहाँ पर हम इलास्टिक को अटैच करेंगे। तो नौ इंच लंबाई में हमें इलास्टिक को लेना है। अब एक साइड पर इसे यहाँ पर इस तरह से रखते हुए स्टिच कर लेंगे और इलास्टिक के दूसरे कॉर्नर को फोल्डिंग के दूसरे तरफ अटैच कर देंगे इस तरह से। तो दोनों तरफ हमने इस तरह से इलास्टिक को अटैच कर लेना। अब इसे अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और फोल्डिंग करने के बाद इलास्टिक के साथ हमें स्टिच कर देना है। इलास्टिक को इस तरह से खींचते हुए इसे स्टिच करेंगे। तो ये स्लीव अटैच होने के लिए बिल्कुल रेडी है। इसी तरह से मैंने दूसरी स्लीव को भी रेडी करके रखा है। तो स्लीव रेडी होने के बाद अब हम स्ट्रैप रेडी करेंगे। तो यहाँ पर मैंने फैब्रिक पट्टी ली है। इस फैब्रिक पट्टी की लंबाई हमने पंद्रह इंच की ली है और चौड़ाई है तीन इंच की। अब पट्टी को ऐसे टू फोल्ड करेंगे और हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए एक सीधी सिलाई कर दें और स्टिच को सेंटर में करते हुए इसे अच्छे से प्रेस करके इस तरह से रेडी कर लें। अब इसे टू फोल्ड करें और इसे सेंटर में से कट कर दें। तो ये हमारे दो स्ट्रैप्स रेडी हो चुके हैं। तो अब स्ट्रैप और स्लीव को अटैच करेंगे। तो स्लीव अटैच करने के लिए दोनों पल्लों को रखेंगे। अब एक स्ट्रैप लेंगे, इसे उल्टा करके यहाँ अंदर वाली साइड पर स्टिच करेंगे, इसे इस तरह से फोल्ड कर देंगे। अब दूसरी साइड पर इसे इसी तरह से स्टिच करें। अब स्लीव को इसके ऊपर उल्टा करके रखेंगे और यहाँ पर स्टिच करेंगे और इसे फोल्ड करेंगे और अंदर वाली साइड पर स्टिच करते हुए इस साइड पर भी सिलाई कर लेंगे।
तो दोनों स्लीव्स हमारी कुछ इस तरह से आएंगी। तो मशीन के ऊपर भी मैं आपको अटैच करना बता रही हूँ ताकि आपको कोई भी डाउट ना रहे। तो इलास्टिक वाली साइड हम अंदर की तरफ रखेंगे और आधा इंच से कम का मार्जिन लेते हुए इसे स्टिच करें। अब दूसरी स्लीव को लेंगे और इसे दूसरे आर्म होल के ऊपर अटैच करें। और यहाँ पर देख लीजिए जो हमारी स्लीव की जो रेडी चौड़ाई है वो है चार इंच की। अब स्लीव को पलट के दूसरे पल्ले के ऊपर अटैच करेंगे। स्लीव लगने के बाद स्लीव से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए स्ट्रैप को अटैच करें और यहाँ पर डबल स्टिच कर लेंगे। अब स्ट्रैप को पलट लें और इसे दूसरी वाली साइड पर अटैच करें। इस तरफ भी अंदर वाली साइड से ही इसे इस तरह से रखते हुए स्टिच करेंगे। बिल्कुल इसी तरह से आप दूसरे स्ट्रैप को भी अटैच करें। तो स्ट्रैप्स लगने के बाद कमर के लिए बेल्ट रेडी करेंगे। यहाँ पर डबल फोल्डेड फैब्रिक लिया है। डबल फोल्ड के बाद कपड़े की चौड़ाई है तीन इंच की और फैब्रिक की लंबाई है चालीस इंच की। अब इसे इस तरह से टू फोल्डिंग करते हुए इस पर स्टिच कर देंगे और कॉर्नर से भी इसे स्टिच करें। अब इसे टू फोल्ड करेंगे और इसे बीच में से कट कर देंगे। अब दोनों बेल्ट को पलट के सीधा कर लेंगे। और इसी के साथ अगर आप चैनल पर नए हो तो इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो बेल्ट रेडी होने के बाद अब इसे अटैच करेंगे। तो जब हम फिटिंग की सिलाई करेंगे, एक बेल्ट को इस तरह से लेंगे और बॉटम से पौना इंच ऊपर इस तरह से रखते हुए यहाँ पर फिटिंग की सिलाई कर देंगे और दूसरी बेल्ट को इस तरफ रखेंगे, इस तरह से रखते हुए यहाँ पर भी स्टिच कर देंगे। तो फिटिंग लगने के बाद टॉप पार्ट बिल्कुल रेडी है। अब हम बॉटम पार्ट को रेडी करेंगे। तो बॉटम पार्ट रेडी करने के लिए जो मेरे पास फैब्रिक है इसे मैंने टू फोल्ड कर लिया है और डबल फोल्डिंग के बाद फैब्रिक की चौड़ाई है 42 इंच की। अगर आपके पास इतना फैब्रिक नहीं है तो यहाँ पर आप जॉइंट भी लगा सकते हैं। और लंबाई इसकी 15 इंच की है तो मुझे बॉटम भी 15 इंच का ही रेडी करना है। तो जो प्लेन नेट है उसे मैं कट कर दूँगी, जिसका यूज़ मैं नीचे फ्रिल बनाने में करूँगी। और बिल्कुल नेट के साइज़ का लाइनिंग भी मैंने कट करके रखा है और यहाँ पर मैंने जॉइंट लगाया है लाइनिंग के ऊपर। तो इसका जो बॉटम है इस पर बॉर्डर है तो यहाँ पर हमें बॉटम फोल्ड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब जो लाइनिंग है उसे नीचे रखेंगे, इसके ऊपर नेट फैब्रिक को इस तरह से सेट कर लेंगे। तो इस पर हम गैदरिंग्स रेडी करेंगे। तो गैदरिंग्स बनाने के लिए इस पर हम डबल स्टिच करेंगे मोटे बखिए से। तो डबल स्टिच हमने कर दी है। अब डबल स्टिच को इस तरह से एक साइड से खींचते हुए इस पर गैदरिंग्स रेडी करेंगे। अगर फैब्रिक ज़्यादा हो तो धागे को इस तरह से बीच बीच में से खींच के गैदरिंग्स बनाएं तो काफ़ी ईजिली आपके गैदरिंग्स बन जाएंगे।
तो लाइनिंग के साथ ही यहाँ पर मैंने गैदरिंग्स बनाए हैं, जिससे हमें कैन कैन लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा आएगा। तो जो भी कमर का साइज़ है उससे एक से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा गैदरिंग्स बना के उसे फिर से स्टिच करके उसे सिक्योर कर लें। तो जो कमर का साइज़ था उससे मैंने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा यहाँ पर गैदरिंग्स बनाई हैं। अब नीचे से जो मैंने नेट कट की थी उसे इस तरह से डबल फोल्ड करके सेंटर में से कट कर देंगे। अब दोनों पीसेस को इस तरह से जोड़ देंगे। अब इस पट्टी के ऊपर फ्रिल रेडी करेंगे, चाहे तो आप यहाँ पर गैदरिंग्स भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने गैदरिंग्स ही बनाई हैं। अब इस पट्टी को हम बॉटम के ऊपर अटैच करेंगे कुछ इस तरह से। तो बॉटम पर फ्रिल अटैच होने के बाद इसे इस तरह से टू फोल्ड करेंगे। अब यहाँ कमर से लेके नीचे बॉटम तक इसे स्टिच कर दें। तो बॉटम भी बिल्कुल रेडी हो चुका। अब इसे टॉप पार्ट के साथ अटैच करेंगे। तो टॉप पार्ट को उल्टा करेंगे, जिप को ओपन कर लें और बॉटम को इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसे टॉप पार्ट के बीच में इस तरह से सेट कर लें। बेल्ट को अंदर की तरफ कर दें। अब पूरे कमर पर इस तरह से हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए इसे स्टिच कर लेंगे और साइड का जो मार्जिन है उसे इस तरह से फोल्ड करके साइड में कर दें और फिर स्टिच करें। तो फ्रॉक बिल्कुल रेडी हो चुकी है। सो आज के लिए फ्रेंड्स बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।